Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे यूएस के सीपीआई यानी कि रिटेल Inflation के बारे में, जो कि November 2022 में पिछले साल के मुकाबले 7.1% बढ़ा है। हालाँकि उम्मीद की जा रही थी कि ये जो नंबर है 7.3% के आसपास बढ़ेंगे, तो ओवरऑल Inflation के नंबर उम्मीद से बढ़िया हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, Inflation कम होना मतलब कि मार्केट के लिए अच्छी न्यूज है और इसी वजह से जो यूएस की मार्केट है, चाहे वो Dow Jones हो या NASDAQ हो या इवन SGX Nifty, उसमें जबरदस्त बढ़ोतरी देखी जा रही है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो जैसा कि आपको पता होगा कल यानी कि 12 दिसंबर को भारत के रिटेल Inflation के नंबर रिलीज हुए थे, जो कि उम्मीद से काफी बेहतर थे। और आज यूएस के रिटेल Inflation के नंबर रिलीज हुए हैं और ये भी उम्मीद से काफी बेहतर हैं, जो कि साफ-साफ दिखा रहा है कि जिस Inflation ने पूरी दुनिया को परेशान कर रखा था वो लगता है कि अब कंट्रोल में आने लगा है। तो अगर यूएस के Inflation की बात की जाए तो November में ये पिछले साल के मुकाबले 7.1% बढ़ा है और अगर हम पिछले महीने से देखें तो ये 0.1% बढ़ा है। तो अगर आप देखेंगे जब जून में इसने 9.1% का पीक टच किया था, उसके बाद लगातार Inflation में कमी आ रही है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और इससे भी बड़ी अच्छी न्यूज ये है कि जो Dow Jones के इकोनॉमिस्ट हैं उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि Inflation जो है 7.3% से बढ़ सकता है November में और पिछले महीने के मुकाबले 0.3%। तो जबकि एक्चुअल जो Inflation है वो 7.1% बढ़ा है, यानी कि उम्मीद से बेहतर नंबर है और जिसको देख करके मार्केट जबरदस्त बढ़ी है। पहले तो एक बार के लिए Dow Jones 800 पॉइंट बढ़ गया था, लेकिन जब मैं ये वीडियो रिलीज कर रहा हूं तो Dow Jones 700 पॉइंट से ज्यादा बढ़ा हुआ है। जो NASDAQ है वो तो पौने चार परसेंट बढ़ा हुआ है और इवन जो हमारा SGX Nifty है उसमें भी ऑलमोस्ट पौने परसेंट की बढ़ोतरी देखी जा रही है। तो इसको देख के तो साफ लगता है कि कल जो हमारी मार्केट है वो बहुत ही अच्छा रिएक्शन दे सकती है, पॉजिटिव रिएक्शन दे सकती है। हालांकि इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो अभी के रुझान है बहुत ही इनिशियल रिएक्शन है मार्केट का, लेकिन आज मार्केट क्लोज कहाँ होती है, अगर Dow Jones ऐसे ही क्लोज होता है तो कल डेफिनेटली हमारी मार्केट भी जबरदस्त ढंग से बढ़ सकती है, क्योंकि यूएस का Inflation नंबर भारत के Inflation से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये दुनिया को इंपैक्ट करता है। और अगर हम इनके कोर Inflation की बात करें, यानी कि फूड और एनर्जी जो Prices हैं उसको अगर हटा दिया जाए तो वो 6% बढ़ा है पिछले साल के मुकाबले, और यहाँ पे भी उम्मीद 6.1% थी, तो ये भी नंबर उम्मीद से बेहतर रहे हैं। ओवरऑल जो energy Prices यानी कि जो पेट्रोल डीजल वगैरह के Prices कम हुए हैं, उसी की वजह से मेजरली Inflation में कमी आई है और मार्केट्स ने बहुत ही अच्छा रिएक्ट किया है।
और अब अगर बात की जाए कि भाई यहाँ से नेक्स्ट क्या, क्योंकि सभी लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या इसके बेसिस पे जो फेडरल रिजर्व है वो इंटरेस्ट रेट बढ़ाना बंद करेगा, क्योंकि इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से जो स्टॉक मार्केट है उसमें प्रेशर आया हुआ है। तो सभी का ध्यान होगा फेडरल रिजर्व के पॉलिसी डिसीजन को, जिसकी की मीटिंग आज शुरू हुई है और ये कल तक चलेगी और कल देर रात को हमारे टाइम पे इसका डिसीजन सुनाया जाएगा कि भाई वो रेट इंक्रीज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। लेकिन मार्केट के जानकार यही मान रहे हैं कि चाहे Inflation नंबर उम्मीद से बेहतर आए हैं, लेकिन फिर भी जो एफओएमसी है यानी कि जो यूएस का फेडरल रिजर्व है वो 0.5% से रेट इंक्रीज करेगा। यहाँ पे जो अभी रेट है 3.75% है, जैसे हमारे यहाँ पे अभी बढ़ करके 6.25% हो गए हैं Repo Rate. यूएस में जो बैंक रेट है 3.75% है। उम्मीद की जा रही है कि कल ये 0.5% से बढ़ा करके 4.25% कर दिए जाएंगे, क्योंकि जो यूएस का फेडरल रिजर्व है वो भी Inflation को चाहता है कि 2% के आसपास रहे यूएस में, तो 7.1% उम्मीद से तो बेहतर है, लेकिन अभी भी ये 2% से काफी ज्यादा है। तो अभी भी रेट इंक्रीज तो बढ़ता रहेगा, रेट इंक्रीज तो चलता रहेगा, लेकिन हो सकता है कि उसके पेस में कमी आए। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन्वेस्टर के लिए होगा कि कल कमेंट्री क्या आती है फेडरल रिजर्व की और क्या वो अल्टीमेटली इशारा देते हैं कि भाई इस रेट को फाइनली 5% तक वो लेकर के जाएंगे मई और जून में, यानी कि अभी 4.25% अगर हो जाता है तो 0.75% और अगले 5-6 महीने में बढ़ाया जाएगा और उसके बाद इसमें स्टेबिलिटी आ जाएगी और एट सम पॉइंट इसमें कमी भी की जाएगी, क्योंकि मार्केट ये मान के चल रही है कि जो टर्मिनल रेट है वो 5 से 5.25% की रेंज में होगा, यानी कि इसके बाद जो रेट है वो बढ़ना बंद हो जाएंगे। और अगर हम इंडिया की बात करें तो हमारे भी जो Inflation नंबर हैं कल बहुत ही अच्छे आए हैं, 6.4% ज़्यादातर मार्केट के जानकार मान रहे थे, जबकि एक्चुअल Inflation 5.88% आया है, पिछले महीने 6.77% था। हमारी जो आरबीआई है वो चाहती चाहती है कि वो 4% के आसपास Inflation रहे, प्लस माइनस 2%, तो अब ये उस रेंज में आ गया है। लेकिन अभी भी लगता है कि शायद थोड़ा से रेट बढ़े या हो सकता है कि फरवरी में वो रेट बढ़ाना एक्सक्लूड भी कर दें और अभी यहाँ पे स्टेबल हो। तो इंपॉर्टेंट ये होगा कि जनवरी के नंबर कैसे आते हैं, उसके बाद हमारी आरबीआई क्या डिसीजन लेती है, और उससे पहले कल का दिन इंपॉर्टेंट होगा कि जो फेडरल रिजर्व है वो रेट बढ़ाता है और रेट बढ़ाने के साथ साथ क्या कमेंट्री देता है। और अब अगर दुनिया भर की बात की जाए तो इंडिया का जो अब Inflation नंबर है कंपैरेटिव टू जो जी ट्वेंटी नेशन है काफी कंफर्टेबल लगता है। इवन अब यूएस का भी नंबर थोड़ा सा कंफर्टेबल हो रहा है। तो अब जो प्रॉब्लम में एरिया है वो ऑब्वियसली अर्जेंटीना, टर्की और रशिया तो है ही, लेकिन इसके अलावा कुछ यूरोपियन कंट्री हैं। तो कल यूके का Inflation डेटा रिलीज होगा, अगर उसमें भी थोड़ी इंप्रूवमेंट दिखाई देती है तो ओवरऑल माना जा सकता है कि दुनिया भर में Inflation कंट्रोल आ रहा है। तो let's see कि वहां के नंबर कैसे आते हैं और इस बीच में आज की डेट में यूएस की मार्केट कैसे क्लोज होती है, उससे हमें पता लगेगा कि कल हमारी मार्केट कैसे रिएक्ट करेगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.